हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज के इस वीडियो के माध्यम से बॉन्ड पेमेंट का क्या क्राइटेरिया होता है, इसी से रिलेटेड डिटेल जो है आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे। अगर आपका किसी एग्जामिनेशन में सिलेक्शन हो गया है, अगर आपका रेजिग्नेशन एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा है, अगर आपको बोला जा रहा है कि बॉन्ड पेमेंट करने के बाद ही अगर रेजिग्नेशन एक्सेप्ट होगा, तो वैसे केसेस में जो है आपको बॉन्ड पेमेंट करना पड़ेगा। बॉन्ड पेमेंट करने का क्राइटेरिया यही है, जिस भी ऑफिस के अंडर आप कार्य करते हैं वहाँ पे जो है आप जो है कोई भी रीज़न दे सकते हैं, जहाँ पे आपका सिलेक्शन हुआ है उससे रिलेटेड भी आप रीज़न दे सकते हैं, परिवार से रिलेटेड भी रीज़न दे सकते हैं कि हमको वो जॉब ज्वाइन करने की आवश्यकता है। तो उस वैसे केसेस में रीज़न देने के बाद जो है रेजिग्नेशन जो है लेटर जो है अपने कंसर्न जो इंचार्ज है उनके ऑफिस में सबमिट कर देंगे और वहाँ से जो है वो डिवीज़न ऑफिस चला जाएगा। जिस भी कंसर्न डिवीज़न में आप Railway के जॉब करते होंगे वहाँ पे पहुँच जाएगा। कार्मिक विभाग में पर्सनल डिपार्टमेंट जो होता है, पर्सनल डिपार्टमेंट में भी जिस विभाग में Railway का कहा है कि बहुत सारा विभाग होता है, तो जिस भी विभाग में आप जॉब करते हैं, चाहे engineering, signal and telecom, operating, commercial, जिस भी विभाग में आप जॉब करते हैं तो वो कार्मिक विभाग में जो है हर एक के जो है चीफ ओएस या ओएस जो है उनका ऑफिस होता है कार्मिक विभाग में। तो उनके पास आपका लेटर जाएगा और लेटर जाने के बाद जो है आपका प्रक्रिया जो है रिजिग्नेशन का एक्सेप्ट होगा। तो कंसर्न जो एपीओ सर होंगे या डीपीओ होंगे या सीनियर डीपीओ सर होंगे, वो अगर आपका रिजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लेता है विदाउट बॉन्ड पेमेंट तो अच्छी बात है। अगर नहीं करता है तो आपके कंसर्न जो वहाँ के ओएस होगा वो बताएगा कि इतने जो है पैसे जो है बॉन्ड पेमेंट आपको करना पड़ेगा। तो बॉन्ड पेमेंट उतना ही पैसा करना पड़ता है जैसे जो सैलरी सैलरी वगैरह जो ट्रेनिंग पीरियड के दौरान आपको मिला होगा, जितने भी दिन का ट्रेनिंग आपका चला होगा उसके अनुसार प्लस जो है twelve point five percent interest, इसके साथ जो है जो भी ओवरऑल जो कैलकुलेशन होगा, जितने भी होगा, वन लाख होगा, टू लाख होगा, वो आपको कंसर्न जो वहाँ के जो ओएस होगा उस कंसर्न विभाग का वो आपको बता देगा और वो भी बता देगा कि कहाँ पर आपको इस चीज़ को, इस पैसे को डिपॉजिट करना है या डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू करना है या कैश के थ्रू करना है, जो भी बता देगा। उसके बाद जो है जैसे ही आप सबमिट कर देंगे उसके बाद जो है रेजिग्नेशन जो है कंसर्न आपके जो पदाधिकारी है कार्मिक के वो एक्सेप्ट कर लेंगे। उसके बाद एक बाकायदा जो है लेटर जारी किया जाएगा और लेटर जारी करने के बाद जो है वो लेटर लेकर आप जाएंगे, वो आप लेटर ले लेंगे कि एक्चुअली एक डिवीज़न लेटर निकालता है। जैसे ही अगर आपका रेजिग्नेशन एक्सेप्ट हो जाएगा तो वो अपने पास रख लें और जहाँ पे आप जॉब ज्वाइन करना चाहते हैं वहाँ पर लेकर चले जाइए, फिर आपको कोई समस्या नहीं होगी। और उसका जो जिस जॉब में ज्वाइन करना चाहते हैं वहाँ भी सैलरी वगैरह में कोई ऐसा इशू वगैरह नहीं आएगा। तो यही सारा प्रक्रिया है। आशा करते हैं इस वीडियो के माध्यम से जो है बॉन्ड पेमेंट से रिलेटेड डिटेल जो है आज के इस वीडियो में आपको समझ में आया होगा। अगर आपको चैनल अगर अच्छा लगता है जरूर लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। धन्यवाद।